मरुतु सुजुकी बलिनो प्रीमियम हैच्पेक के सेग्मेंट में राज करने वाली ये गाड़ी पहार से जितनी बोल्ड और प्यूटिफुल दिखती है अंदर से उतनी ही स्पेसियस और कमफर्टेबल भी है अगर आप कुद ड्राइब करते हैं या फिर आप एक बिजनसमैन है जो रियल सीट कमफर्ट चाहते हैं या फिर आपको अपनी सासूमा को एरपोर्ट ड्रॉप करने के लिए उनके बड़े सुटकेसे के लिए बड़ा बूट चाहिए या फिर आपकी पॉकेट फ्रेंडली प्रियरिटी है ज्यादा माइलेज तो ये कार हर किसी के पस्पेक्टिव में बिल्कुल फिट बैट दी है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है रुपेश और स्वागए था आपका कार टेक की एक नई वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं मारुत सुजुकी बलिनो की इस कार को पहली बार भारत में पेश किया गया था 1999 में एक 5 डोर सेडान के रूप में जिसमें लगा हुआ था 1.6 लिटर का एक 4 सिलिंडर पेट्रोल इंजिन जिसके पावर और टॉक फिगर आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं अपने समय की ये काफी खुब सूरत कार थी लोगों ने से काफी पसंद किया इस कार में अच्छा स्पेस, अच्छा बूट स्पेस, सारे फीचर्स और एक बेहतरीन रोड प्रेजन्स भी मिल रहा था इस कार का प्रोडक्शन उनीच सुनिन इन्यानवे से 2007 तक हुआ फिर भारत में PS4 नॉम सा जाने के वज़े से इस कार के एंजिन के साथ साथ इसे भी डिसकंटिन्यू कर दिया गया सप्टेंबर 2015, फ्रैंकफर्ट मोटर शोव सुजुकी ने एक कॉंसेप्ट कार को शोकेस किया नाम था I2K दो महने बाद यही कार भारत में लॉंच हुई एक प्रीमियम हैच बैक बनकर और नाम दिया गया बलीनो बलीनो वापस लॉट तो आई थी मगर एक सेडान के रूप में नहीं, एक प्रीमियम हैच बैक के रूप में इस कार में सब कुछ नया था एक नया हर्टेक प्लेटफर्म नया एंजिन, 1.2-liter VVT पेट्रोल इंजिन और 1.3-liter DDIS टीजल इंजिन और इसके साथ ही पहली बार पेश किया गया था पेट्रोल में CVT Automatic Transmission नया इंटिरियर, नया एकस्टिरियर बेहती खुबसूरत लगने वाला Liquid Flow Design HID Headlights with TRLs Rear Combination LED Lights Alloy Wheels, बहतरीन इंटिरियर Touchscreen Fortainment Systems, Rear Camera, Automatic Headlights और बहुत सारे फीचर्स जब ये कार भारत में लाँच होई तब Premium Hatchback के सेग्मेंट में राज कर रही थी Hyundai की I20 इसने लाँच होते के साथ उसके सेल्स को काफी पीछे छोड़ दिया इस सेग्मेंट में और भी कार्स थी VW की Polo, Honda की Jazz पर बलीनों के लाँच होने के बाद फिर कभी भी वो इसके सेल्स को क्रॉस नहीं कर पाई 2015 में लाँच होने के बाद से लेकर ये कार अपनी सेग्मेंट में धूम मचा रही थी इस कार को लाँच हुए अब तीन साल हो चुगे थे और इसे अब जरूरत थी एक फेसलिफ्ट की मारूती ने 28 जनवरी 2019 को बलीनों का फेसलिफ्ट परजन को इंडिया में लाँच कर दिया इस कार में अब एक रिफ्रेशिंग फ्रेश न्यू बंपर न्यू रियर बंपर और न्यू ग्रिल डिजाइन था इंटिरियर में सीट फैब्रिक को कलर को चेंज किया गया था और चोटे मोटे ट्विक्स किये गये थे इसके बाहरी डिजाइन में इसमें अब 16 इंच के न्यू अलोई विल साइथ है जो डूल टोन मशीन कट थे इसके साथ ही इंट्रद्यूस किया गया था एक न्यू इंफोटेन्मेंट सिस्टम जिसे मारूती स्मार्ट प्ले इंफोटेन्मेंट सिस्टम कहता है दोनों पेट्रोल डीजल इंजन सेम रखे गए थे और इनके साथ मारूती ने पहली बार बलीनों में पेश किया था एक माइल्ड हाइब्रिड टेकनलोजी इसके साथी मारूती इंडिया लिमिटड ने टोयोटा के साथ पार्टनर्शिप में अपनी बलीनों को टोयोटा डीलर्शिप पे बेचना सुरू किया जिसका नाम रखा गया टोयोटा ग्लैंजा मारूती में ये कार चार ट्रेंस में आ रही थी कार्स में स्पोर्टी रेसिंग डेकल्स लगाना और एक RS की बैजिंग मारूती ने बलिनो का भी एक RS वर्जन लाँच किया मगर ये सिर्फ डेकल्स लगी होई एक कार नहीं थी इसमें अंडर दे हुड चेंज था इसमें लगा हुआ था जैपान से इंपोर्टेड वन लिटर का टर्बो चार्जड एंजन जिसे मारूती बूस्टर जट एंजन कहता है ये प्रोड्यूस करता था 101 बेच्टी एंड फिए एंड वन फिफिटी नुटन मिटर अफ टॉर्क ये एक performance oriented version था बलीनो का जिसे यंगस्टरस को थ्यान रखकर डिजाइन किया गया था इसकी main competitor थी अबार्थ पुन्टो और पोडो जीटी TSI ये कार mileage oriented नहीं performance oriented थी हलकी body होने के वज़़े से ये कार 11.9 seconds में 0 to 100 की speed पकड़ सकती थी 2019 के end में बलीनो RS के कम sales की वज़़े से मारूत इने से इंडिया में डिसकंटीन्यू कर दिया पर इसके बागे trims अभी बें इंडिया में most selling premium hatchback cars पने हुए थे बलीनो के light outer sheet और हलकी body के वज़़े से इसे काफी repair से negative response भी मिला बहुत लोग इसे teen car diva, moth की गाड़ी, etc. etc. कहते थे और फिर भी ये one of the India's most good looking car है और अपने segment में अभी भी राज कर रही है बरिनो को लेकर मारूती के features plans क्या है इसके बारे में तो भी को information नहीं है आने पर मैं एक add-on video सरूर बनाऊंगा तil then buy your seatbelts, always ride your two wheeler with your helmet on and subscribe to my channel for the interesting history of other car models Jai Hind, Vandimad Ram